नमस्कार दोस्तों सभी का आपका स्वागत हैं सिरीराम के ओनलाइन प्रेटफॉर्म पर और आज अपने एक सबसे बहतरीन सब्जेक्ट लेकर वर्स्तुत हुए हैं और वो है राजस्तान का बुगोल जो है इसको दो खंडों में बांट कर पड़ा जाता है जिसमें एक तो आ परिचे के अंदर भी इस परकार से मैं आप लोगों को बताऊंगा भी कि किस परकार से स्तिती को लेकर परसन पूछे जाते हैं किस परकार विस्तार को लेकर परसन पूछे जाते हैं और राजस्तान का विस्तार भी कितने परकार का है वो भी हम लोग देखेंगे उसके पर्थूई को दो भागों में बांट देते हैं और पर्थूई को दो भागों में बांट देते हैं और पर्थूई को दो भागों में बांट देते हैं और पर्थूई को दो भागों में बांट देते हैं और पर्थूई को दो भागों बांटने वाली जो रेखा है उसको हम ल और दूसरी कौन सी देशांतर है तो यह है कौन सी अक्सांस है हमेशा अक्सांस और देशांतर जीरो डिग्री सी शुरू होती है इसका मतलब हम इसको क्या कह सकते हैं जीरो डिग्री अक्सांस उसके बाद में हम यह कह सकते हैं कि विश्वतिये रेखा भी इसी कहा जाता है क्योंकि विश्व को कितने पार्ट में बांट रही है दो भागों में तो इसका मतलब इसी को क्या कहा जाता है विश्वतिये रेखा विश्वतिय रेखा तो इस प्रकार के पस्टों में कभी कन्फ्यूज नहीं होना है इसी को भूमद्य रेखा इसी को जीरो डिगरी अक्सांस और इसी को क्या कहा जाता है और दूसरी ये तो अक्सांस रेखा हो गई और दूसरी जो रेखा खिंजी जाती है उसको क्या कहते है देशांतर है हम यगर बात करें कि ये पूरा का पूरा गलोब है या फिर हम ये बात करें कि पूरा का पूरा विश्व जो है इस विश्व को दो जो कालपनीक रेखा है इन्होंने क्या कर दिया चार भागों में बांट दिया और इसी के साब से अपन हंगर देखें तो राजस्तान की जो स्थिती है वो यह है यहां है राजस्तान तो इसका मतलब यह वा कि विश्व या गलोब के संद्रम में राजस्तान की स्थिती क्या हुई तो यह दिशा कौन सी है तो आप कहोगे उत्तर यह दिशा कौन सी है तो पूरव यह दिशा कौन सी है दक्सिर और यह दिसा कौन से है पस्चिम तो हम अगर वो परसन किसी साब से पूछ रहा है अगर वो चार दिसा दे रहा है अगर वो ऐसा पूछ रहा है कि राजस्तान की स्थिति गलोब पर कौन से गोलार्द में है तो वो अगर चार गोलार्द नाम दे रहा है उत्री गोलार्द पूरव पूर्वी गोलार्द या फिर दक्षिनी पस्चिमी गोलार्द या फिर उत्तर पस्चिमी गोलार्द इस परकार अगर उप्शन दे रहा है तो हमारा क्या हो जाएगा उत्तर पूर्वी गोलार्द हो जाएगा